नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास ये वीडियोकॉन की सेमी ऑटोमेटिक washing machine है, जिसे हमें आज सुधारना है। दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम ये जो हमारा टाइमर से इसको घुमाते हैं तो कहीं पे हमारा टाइमर काम करता है और कहीं पे नहीं करता, जिसकी वजह से हमारी मोटर कभी चलती है कभी नहीं चलती है। ये देखिए, लाइट में हमारा लगी है मशीन, लेकिन फिर भी नहीं चल रही। लेकिन टाइमर को थोड़ा मूव करेंगे तो हमारी मशीन चलने लगेगी। तो दोस्तों, इसमें इसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है काफ़ी टाइम से। तो हमें इनने भैया है, इनने हमें बुलाया है मशीन ठीक करने के लिए, तो हम इनके यहाँ ठीक करने के लिए आए हैं। तो जैसे हमने अभी चेक किया इसको, तो मुझे प्रॉब्लम इस टाइमर की लग रही है, ना कि मोटर की। तो चलिए इसको कैसे ठीक किया जाता है वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप वीडियो को अंत तक देखें ताकि आप अच्छे से सीख सकें इस तरह की प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया जाता है। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और घंटी वाला आइकन को भी दोस्तों दबा लें। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक भी करें। तो चलिए अब टाइमर को हम खोल लेते हैं। जो ऊपर का ढक्कन रहता है हम इसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद जैसे आप देख पा रहे होंगे ये चार वायर का इसमें टाइमर लगा हुआ है। इसमें तीन वायर रहते हैं हमारे, एक इनपुट का रहता है, दो रहेंगे हमारे मोटर को क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाने के लिए, और एक रहेगा हमारा इसका बजर का वायर। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम इसको निकाल लेंगे। इसकी जगह हम एक दूसरा टाइमर लगाएंगे। दोस्तों, इसमें पहले भी किसी ने टाइमर चेंज कर दिया है, लेकिन इनको लगभग दो तीन महीने चला, फिर से दिक्कत आई है। तो अब हम इसको, इनने हमें बुलाया है तो अब हम इसको अच्छे से करेंगे जिससे हमारी प्रॉब्लम ना आए। ये देखिए, जैसे आप देख पा रहे होंगे कलर कोड भी इसमें मैच नहीं कर रहे हैं। किसी ने ऐसे दूसरी मशीन का वो लगाया है, लेकिन उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो हमारी टाइमर जो लोकल रहता है इसमें जल्दी ख़राब हो जाता है। अब हम इसमें अच्छे एक ओरिजिनल टाइमर डालेंगे, ओरिजिनल वीडियोकॉन का टाइमर, जिससे हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए कैसे डालते हैं वो हम देखते हैं इस वीडियो में। तो अब हम पहले यहाँ देखते हैं जो हमारी मोटर है, वाश वाली मोटर, इसका कौन सा वायर है। तो जैसे आप देख पा रहे होंगे ये वाला हमारा आ रहा है, ये इसमें लगे हमारे ब्लू और रेड वायर, और एक हमारा कॉमन है। तो ब्लू रेड यहाँ ऊपर देखेंगे हम तो ये देख पा रहे होंगे ब्लू रेड वायर ये, और इसमें टाइमर के वायर के कलर कोड अलग है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम इसकी जगह सेम यही कलर कोड वाला एक टाइमर इसमें डालने वाले हैं। मैं इसको लेके भी आया हूँ साथ में, क्योंकि मुझे डाउट था टाइमर का। ठीक है दोस्तों, जिस तरह कस्टमर मुझे बता रहे थे कैसे ऐसा हो रहा है, तो मुझे मालूम था टाइमर का, तो मैं टाइमर साथ में लेके आया हूँ। तो हम इसमें टाइमर चेंज करेंगे। देखिए ये मेरे पास नया टाइमर है, देख पा रहे होंगे आप, ये पैंतीस मिनट का टाइमर है दोस्तों। और ये देखिए इसके कलर कोड बिल्कुल सेम है।
तो हमें यही कलर कोड्स के हिसाब से लगाना है। जिस तरह का अपने टाइमर में कलर है उसी तरह इसमें जोड़ देंगे। और दोस्तों अगर कभी बिना कलर कोड अलग रहे तो भी हम कैसे लगाते हैं उसका भी मैं वीडियो बहुत जल्द बना के डालने वाला हूँ। तो अभी हम इसे खोल लेते हैं। खोल के हम इसको लगाएंगे, जैसे हमारे कलर कोड है उसी तरह हम इसमें लगाएंगे। तो चलिए मैं इसको फटाफट खोल लेता हूँ। ये ऊपर से बटन निकालेंगे तभी जाके हमारा टाइमर बाहर आएगा। तो ये मैंने बटन को भी निकाल दिया है। अब टाइमर को हम बाहर निकाल लेंगे, थोड़ा इसको घुमा के। ये लॉक में लगा हुआ है और ये हमारा टाइमर निकल चुका है। अब इसकी जगह हम एक नया टाइमर लगा देंगे जिससे हमारी जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाए। तो ये हम इसको लगा देते हैं और इसको स्क्रू से टाइट कर देंगे ताकि ये हिले नहीं और यहाँ अपनी जो लॉक से बाहर ना आए। तो ये हमारा टाइट हो गया है। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और घंटी वाला आइकन को दबा के और एक प्यारा सा लाइक और एक कमेंट अच्छा सा कर दें ताकि मुझे इसी तरह के वीडियो बनाने की थोड़ी हिम्मत मिल सके। दोस्तों अब देखिए इसमें ये हमारे मोटर के दो वायर है, ब्लू रेड, जो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं मोटर को, ये हमने जोड़ दिए हैं। अब ये दो हमारे पास बचे हैं। तो ये हमारा है 220 सप्लाई इनपुट वायर है जो टाइमर में आती है, और ये एक हमारे पास वायर है जो है बजर का। इन दोनों को भी हम जोड़ देंगे। तो चलिए अब हम इनको भी जोड़ देते हैं अच्छे से। ये मैंने टाइमर का भी, सॉरी, ये अपने बजर का वायर और ये देखिए हमारा मेन वायर जो इनपुट रहेगा टाइमर में जो इन होएगा, करंट जैसे न्यूट्रल हो जाए या फेस हो जाए, जो भी अपन इसमें कोई भी जोड़ो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये भी मैंने जोड़ दिया है। जैसे दोस्तों मैंने जोड़ते हुए नहीं दिखाया क्योंकि मैं अकेला हूँ, इसलिए मैं खुद ही वीडियो बना रहा हूँ और मैं जैसे काम जुड़ जाता है उसके बाद में मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे वायर जोड़ दिए मैंने चारों, अब इसमें मैं अच्छे से टेपिंग करूँगा। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ओल्ड टाइमर था ये, इसको हम साइड कर देते हैं। और जो हमारा ये नया टाइमर लगा है इसमें जो चारों वायर मैंने जोड़ चुका हूँ, अब इसमें टेपिंग कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने चारों वायर पे टेप लगा दिए अच्छे से। अब इसमें हमें करंट की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। अब चलो इसको मैं जल्दी से इसको लगा देता हूँ वायर को। अपनी यहाँ पे लॉक लगे रहते हैं, इनमें डाल देंगे वायर ताकि इधर नीचे ना आए और अपना व्यवस्थित वायर जमा रहे। तो ये मैंने इसको लगा दिया है वायर को।
अब हम इसको टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने के बाद देखते हैं जो हमारे पहले प्रॉब्लम आ रही थी वो अभी आ रही है नहीं। वैसे दोस्तों प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि मैंने ऐसे केस कई जगह ठीक किए हैं। अपना जो प्रॉब्लम टाइमर का था, अभी हमने नया टाइमर लगा दिया है। अब हम इसे चला के देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हम चला के। ये तो देखिए दोस्तों मशीन चालू हो चुकी है। अब इसको देखते हैं एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज दोनों तरफ घूम रही है। और टाइमर में कहीं पे भी हम चला के देखेंगे सब जगह पे चल रही, पहले जैसे हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। अपनी मशीन रनिंग में आ चुकी है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि उनको भी इस तरह की कभी कोई प्रॉब्लम आए तो वो आसानी से ठीक कर सकें। चाहे ये मशीन एलजी की हो, वीडियोकॉन की हो, चाहे कोई सी भी कंपनी की हो, बस सेमी ऑटोमेटिक हो, अगर इस तरह की प्रॉब्लम आए तो आप इस तरह ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों बस मैं वही बोलूँगा कि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें।